नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। जैसा कि आप सभी को पता होगा, कल शाम लगभग चार साढ़े चार बजे मुख्य सचिव कार्यालय में सभी सचिवों का बैठक हुआ था और उस बैठक में नियोजन नीति से संबंधित जो भी अपडेट निकल करके सामने आई है उसके बारे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। बहुत बड़ा अपडेट निकल करके सामने आई है नियोजन नीति से संबंधित। जैसा कि आप सभी को पता होगा, नियोजन नीति को रद्द कर दिया गया था, इससे पहले जो नियोजन नीति था, तो इसके बारे में क्या फैसला लिया गया है मुख्य सचिवों के द्वारा, क्या फिर से नया नियोजन नीति लाया जाएगा या फिर जो नियोजन नीति थी उसमें बदलाव किया जाएगा, क्या क्या बदलाव किया जाएगा और उसके अनुसार जो भी परीक्षाएँ स्थगित हुई थी उन परीक्षाओं को कब तक करवाने की संभावना है और जो परीक्षाएं हो चुकी थी जिनका रिजल्ट पब्लिश नहीं हुआ था उन परीक्षाओं का क्या होगा, इन सभी अपडेट के ऊपर आज के इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दे। अगर आपने वीडियो को देखना शुरू कर चुका है लेकिन फिर भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे। तो चलिए डायरेक्ट हम लोग अपडेट पे चलते हैं जो न्यूज़ निकल करके सामने आई है। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, दैनिक भास्कर में ये न्यूज निकल करके सामने आई है कि फिर से बदलेगी नियोजन नीति, नौकरी के लिए झारखंड में दसवीं व बारहवीं की बाध्यता खत्म होगी। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा, इससे पहले जो नियोजन नीति था उसमें दसवीं और बारहवीं झारखंड से होना अनिवार्य है, अनिवार्य था। अर्थात कि आप अगर झारखंड से दसवीं और बारहवीं किए हुए हैं तभी आप यहाँ से जो नौकरी के लिए थर्ड ग्रेड और फोर्थ ग्रेड का नौकरी है उसके लिए फॉर्म भर सकते थे, ठीक है। ऐसा पहले का नियोजन नीति में था, लेकिन अभी ऐसा कहा जा रहा है कि जो नौकरी है झारखंड में लेना है वो दसवीं और बारहवीं की बाध्यता खत्म कर दी जाएगी। अर्थात कि आप दसवीं और बारहवीं झारखंड के बाहर से भी किए होंगे तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए जानते हैं पूरा अपडेट क्या है। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, इसमें अपडेट निकल करके आई है कि झारखंड सरकार नियोजन नीति में फिर से बदलाव करेगी। थर्ड फोर्थ ग्रेड की नौकरियों के लिए अब राज्य से दसवीं और बारहवीं पास करने की बाध्यता खत्म होगी। वहीं अभ्यर्थियों के स्थानीय रीति रिवाज, भाषा और परिवेश का ज्ञान होने की शर्त भी हटाई जाएगी। तो इस न्यूज़ के अनुसार जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे कि झारखंड में थर्ड व फोर्थ ग्रेड की नौकरियों के लिए अब राज्य से दसवीं और बारहवीं पास की बाध्यता को खत्म कर दी जाएगी। साथ में ये भी कहा गया है कि यहाँ रीति रिवाज और भाषा परिवेश का ज्ञान का शर्त भी हटाई जाएगी, अर्थात आपका रीजनल लैंग्वेज के साथ साथ मेरे ख्याल से हिंदी भी ऐड कर दी जाएगी जैसा कि पहले होता था, ठीक है। हाईकोर्ट ने नियोजन नीति के रद्द होने के बाद सरकार का यह फैसला लिया है। नियुक्ति नियमावली को लेकर बुधवार को मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की अध्यक्षता में विभागीय सचिवों की बैठक हुई, ठीक है। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं, बुधवार को मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की अध्यक्षता में विभागीय सचिवों की, सभी सचिवों की यहाँ पे बैठक होती है और उन बैठक में इस प्रकार का फैसला वहाँ पे लिया गया है, ठीक है।
चलिए आगे देखते हैं। इसमें मुख्य सचिव ने पुरानी नियमावली के अनुरूप ही फिर से नई नियमावली बनाने और स्वीकृति के लिए सरकार को भेजने का निर्देश दिया है। इसमें मुख्य सचिव के द्वारा कहा गया कि पुरानी नियमावली जो थी उसके अनुरूप ही नया नियमावली बनाया जाए और उसके अनुरूप स्वीकृति के लिए सरकार के पास भेज दिया जाने का जो निर्देश है वो दिया गया है। इसके अलावा नियमावली में अन्य बदलाव के बगैर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने का निर्देश दिया गया है। जहाँ नियुक्तियाँ होनी है वहाँ तेजी से काम करने को कहा गया है ताकि जल्द से जल्द विज्ञापन निकाल सके और नियुक्तियां प्रक्रिया शुरू की जा सके। इस प्रकार कल के जो मीटिंग हुआ है सचिव में, मुख्य सचिव कार्यालय में, वहाँ पे इस प्रकार का फैसला लिया गया है। जैसा कि आप सभी को पता है ट्वेंटी फोर दो हज़ार चौबीस तक लास्ट तक विधानसभा चुनाव होना है, इसीलिए 2023 में सभी नियुक्तियों को लिए जाने का बाध्यता है सरकार को और वो 2023 के लास्ट तक सभी नियुक्तियों को लेने का प्रयास करेगी, सभी नियुक्तियों को लेकर के सबको अपॉइंटमेंट लेटर देने का भी प्रयास करेगी। इसीलिए काम जो है वो तेज़ी से हो रहा है। इसलिए मैं आपको बार-बार कहता हूँ कि जो भी वैकेंसीज निकले थे उन सारे वैकेंसीज का एग्जाम होगा, अच्छे से अपना पढ़ाई में ध्यान दे, ठीक है। हाईकोर्ट ने समानता के अधिकार के खिलाफ बताते हुए किया था रद्द। तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि 16 दिसंबर को झारखंड सरकार ने नियोजन नीति को रद्द कर दिया गया था और 10वीं और 12वीं की अनिवार्यता सिर्फ सामान्य श्रेणी के युवाओं के लिए, जबकि आरक्षित वर्ग के इससे अलग रखा गया था। इस प्रकार जो हाईकोर्ट है उसने कहा था और जो नियोजन नीति है उसको रद्द कर दिया गया था, ठीक है। और हाईकोर्ट ने कहा था कि यह संविधान के मूल भावना और समानता के अधिकार के खिलाफ है। सरकार ने क्षेत्रीय भाषा की सूची से हिंदी को हटाकर उर्दू को शामिल कर दिया गया था। तो जिस प्रकार से लग रहा है कि हिंदी को हटा करके सरकार ने उर्दू को शामिल किया था, फिर से हिंदी को शामिल किया जाएगा। इस प्रकार अभी का जो न्यूज़ है जो निकल करके सामने आई है उसमें लग रहा है, ठीक है। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा तेरह हज़ार नौ सौ अड़सठ पदों का जो नियुक्तियां परीक्षा निकली थी सभी को रद्द कर दिया गया था और फिर से नया विज्ञापन निकालने के लिए कहा गया था। तो इन सभी नियुक्तियों पे फिर से चर्चा होने वाली है और जैसे ही नियोजन नीति लागू होगा इन सारे नियुक्तियों जो कि रद्द हो चुकी थे उन सारे नियुक्तियों को फिर से करवाए जाने का प्रयास किया जाएगा और जल्द से जल्द इन सारे नियुक्तियों को करवाया जाएगा। और एक दो महीने के भीतर कुछ ना कुछ सरकार का फैसला आएगा और जो भी सचिव कार्यालय में बैठक हुई, जो भी सचिवों का बैठक हुआ, उसके अनुसार ऐसा ही लग रहा है कि काम जो है बहुत आगे तेजी से आगे बढ़ रहा है, ठीक है। आगे देखते हैं, रमेश हंसदा व अन्य से अलग अलग याचिका दायर कर झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग की नियमावली को चुनौती दी गई थी। इसमें अभ्यर्थियों ने नियमावली को गलत बताते हुए इसे निरस्त करने की मांग की थी। इन्हीं याचिकाओं पर हाईकोर्ट ने फैसला सुनाया था। सीएम ने विधानसभा में कहा था, युवाओं के अनुरूप बनाई गई नीति। नियोजन नीति रद्द होने के बाद युवाओं में सरकार के प्रति भारी आक्रोश था, बेरोजगार युवाओं में। तो ये पूरा एक प्रकार से न्यूज़ निकल करके सामने आई है, आप इसे पूरा पढ़ सकते हैं। तो जैसा कि मुख्य सचिव के कार्यालय में बैठक हुई और उस बैठक में बातें सामने आई है दसवीं और बारहवीं की बाध्यता खत्म कर दी जाएगी। साथ में आपका जो हिंदी हटा दिया गया था, हिंदी को ऐड कर दिया जाएगा और जल्द से जल्द नियोजन नीति बनकर तैयार हो जाएगी और उसे सरकार के पास जो स्वीकृति है उसके लिए भेजी जाएगी। जैसे ही स्वीकृति मिल जाती है उसे लागू कर दी जाएगी और जो भी परीक्षाएं स्थगित हुई थी उन सभी परीक्षाओं को फिर से कंडक्ट करवाई जाएगी और फिर जो परीक्षाएं हो गई थी जिनका रिजल्ट नहीं आया था उसके बारे में भी जल्द से जल्द आपका जो सूचना है वो jssc के द्वारा पब्लिश किया जाएगा। इसीलिए जो स्टूडेंट पढ़ाई कर रहे थे, जो भी नियुक्तियां निकली थी, उन सारे स्टूडेंट से मैं कहना चाहूँगा कि अपना पढ़ाई ज़ोरों शोरों से करते रहें, सभी नियुक्तियां जल्द से जल्द होगी। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, एक इन्फॉर्मेशन था आपके आपके लिए जो भी झारखंड में परीक्षाओं की तैयारी करते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दे। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं। धन्यवाद।